नमस्कार, प्रणाम। आप देख रहे हैं fata fat news, मैं आपके साथ Sunny singh. आइए आपको वो कमाल का टेक्नोलॉजी दिखाते हैं। जरा सा आप इधर कैमरामैन आगे आइएगा। अभी देख रहे हैं ये हम छोटी गंगा में घुस रहे हैं, पूरा एकदम ध्यान से देखिएगा, आनंद से। और ये छोटी गंगा कहीं नहीं है, नवादा शहर में है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि यहाँ से जो लोग आ रहे हैं उनसे मैं अभी ज़रा दो मिनट रुकिएगा भैया, बात करेंगे। हेलो, रुकिए एक मिनट ज़रा, इधर आइए। अभी कुछ लोग इस जगह से आ रहे थे, कहाँ से आ रहे हैं?
हम लोग आ रहे हैं अथी वारसलीगंज से बागी बगिया से।
बार वारसलीगंज से। अच्छा, ये नवादा का जो व्यवस्था है पूरा ये देख के आप क्या कहिएगा? ये जो पानी इतना है, क्या चाचा आप क्या कहिएगा?
ये व्यवस्था तो खराब भैया है खराब है।
क्या नाम है आपका?
बात बात सुखदेव सुखदेव चौहान।
अच्छा, ये बताइए कि अभी आप जो पानी में हेल के आए हैं, इतना इतना अभी पानी लगा है, यहाँ की जो व्यवस्था है नगर निगम, उसको क्या कहना चाहिएगा?
उसको गलत है गलत है का इसको।
हाँ? अभी मैं इनसे ज़्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि रात अभी बारह बजने वाला है। आइए मैं आपको पूरे पानी में आपको देख के बताता हूं कि यहाँ के जो कमाल का नौवीं फेल इंजीनियर का जो कमाल का टेक्नोलॉजी और दिमाग लगाया है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी जो जिस जगह पे मैं हूँ, यहाँ से सीधे रोड नवादा टाउन की ओर जाती है और अभी आप देख सकते हैं कि कितना कितना पानी है। मात्र यहाँ पे पाँच मिनट पानी पड़ा है, उसके बाद ये स्थिति आ गया है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि पूरे बरसात का जब मौसम आएगा तब इसका क्या स्थिति होगा। आप देख सकते हैं कि पानी का बहाव इतना था कि यहाँ से पानी अंदर घर तक घुस गया है। हालांकि अभी रात बारह बजा है, आप देख सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। पूरा मैं दिखा रहा हूँ, दूर तक एक बार आगे जाइएगा। कैमरामैन से मैं चाहूँगा कि एक बार आगे जाइएगा और पूरा दूर तक मैं आपको देख के जाइएगा, कहीं गड्ढा भी होगा, बढ़िया से देख लीजिएगा। ये जल जल इधर कैमरा इधर कीजिएगा, पूरा जल जमाव आप देख के अनुमान लगा सकते हैं कि किस प्रकार का व्यवस्था यहाँ पे। हालांकि यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, जो आसपास के लोग हैं या जो बाहर से आते हैं, उनको आने जाने में कितना दिक्कत का सामना करना पड़ता होगा, आप अनुमान लगा सकते हैं। एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे बजरंग बली का यहाँ पे एक बहुत ही भव्य मंदिर बना हुआ है। अगर लोग इसमें पूजा करने आएंगे तो इसी नाली के पानी में हेल के उसके बाद बजरंग बली मंदिर में पूजा करने के लिए जाएंगे। आप एक चीज़ यहाँ के जो नगर पालिका है, नगर निगम यहाँ के है, कहाँ सोई हुई है, किस प्रकार से यहाँ का व्यवस्था है, आप देख लीजिएगा। लोग जब यहाँ पे आते हैं तो आने जाने में कितना दिक्कत का सामना करना पड़ता है, इन्हीं लोग से पूछ सकते हैं। देख सकते हैं छोटे-छोटे बच्चे हैं और साइकिल से आ रहे हैं, फिर भी इनको उतर के जाना पड़ रहा है, चूँकि पानी का बहाव ज़्यादा है, गड्ढा ज़्यादा है। हम लोग तो देखिए चप्पल खोल के इसमें घुसे हैं, कहीं ना कहीं ज़्यादा गड्ढा होगा तो ससुरा अंदर भी जा सकते हैं इसमें। और पूरा देख सकते हैं, पूरा यहाँ से वहाँ तक करीब अनुमान लगा सकते हैं 500 मीटर तक ये पानी का जल जमाव हो गया है। अभी मैं कहीं आपको चेन्नई महाराष्ट्र की कथा नहीं सुना रहा हूँ, ये नवादा की कथा सुना रहा हूँ। और ये नवादा के गोंदापुर का ये मेन रोड है, यहाँ से सीधे मार्केट की ओर जाता है और यहाँ से सीधे फोर लाइन पकड़ता है। आप जरा सा कमाल टेक्नोलॉजी के जो इंजीनियर हैं और जो रोड बनाए हैं और जो नाला बनाए हैं, ऐसे ऐसे भ्रष्ट इंजीनियर का रिलाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। कहाँ गए यहाँ के नगर परिषद, कहाँ गए यहाँ के नगर निगम वाले? इस प्रकार का व्यवस्था अगर आपके घर के आगे होगा ना, तब आपको पता चलेगा कि सिस्टम क्या होता है। बरसात आने से पहले जल्द से जल्द इसको सुधारना चाहिए कि नहीं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मैं आपसे मिलता हूँ, बात करता हूँ कैमरामैन अभिषेक के साथ, मैं सन्नी कुमार, जय हिंद।